हेलो गाइज, आज का टॉपिक है government weeds out 4.39 crore bogus ration cards under NFSA since 2013। National food security act के अंतर्गत गवर्नमेंट ने 4.39 करोड़ bogus ration कार्ड ढूंढ के निकाले हैं। तो ये बहुत ही बड़ी News है। 2013 से इतने सारे bogus ration cards, मतलब इट्स शॉकिंग। तो आपको सबसे पहले ये तो सबसे पहले इसका मतलब बहुत सारा करप्शन है सिस्टम में, और गवर्नमेंट ने खुद ढूंढा है तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि नॉर्मली ऐसी चीज़ें गवर्नमेंट खुद बाहर नहीं निकालता। तो आपको ये national food security act exactly है क्या, ये आपको मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टॉपिक चालू करने से पहले थोड़ी बहुत मेरे बारे में इंफॉर्मेशन। मेरा बेसिक ग्रेजुएशन कंप्यूटर इंजीनियरिंग, उसके बाद मैंने लॉ किया, मास्टर्स किया, नेट क्वालिफाई हुआ, पीएचडी कर रहा हूँ। UPSC MPSC कैंडिडेट से पिछले 9 सालों को गाइड कर रहा हूँ। मेरे 2 successful candidates हैं, अनिल खड़से, वैष्णवी बनकर। सिर्फ 2 ही क्यों? बिकॉज मैं सोशोलॉजी पढ़ाता हूँ, मेरा स्पेशलाइजेशन है। 7 सालों से मैं लॉ कॉलेज में पढ़ा रहा हूँ। मेरे सोशल मीडिया चैनल्स हैं, यूट्यूब अभी जो Aditya Kedari नाम पे है, आप उसको SUBSCRIBE कर सकते हैं। Facebook Page ARK IAS Academy, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाली होगी, वो आप फॉलो कर सकते हो फॉर रेगुलर updates. और टेलीग्राम चैनल है मेरा Aditya Kedari underscore I S, उसको भी आप SUBSCRIBE कर सकते हो, उस पर भी डेली updates आते हैं। तो टॉपिक क्या है, ये फूड सिक्योरिटी एक्ट एग्जैक्टली है क्या? 2013 से ये स्टार्ट हुआ। The objective is to provide for food and nutritional security in human life cycle approach by ensuring access to adequate quantity of quality food at affordable prices to people to live a life with dignity. सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो गरीब लोग हैं उनके लिए खाना बहुत सस्ता और अच्छा क्वालिटी फूड मिलना चाहिए। सस्ता सिर्फ इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी क्वालिटी हो, अच्छे क्वालिटी का, लेकिन सस्ते भाव में लोगों को मिले, ताकि ना ही सिर्फ फूड लेकिन वो न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के हिसाब से भी देखा गया था 2013 में, ठीक है, ताकि डिग्निफाइड लाइफ जी सके। खाना मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली। तो क्या क्या इसके की फीचर्स है, ये लॉ के फीचर्स क्या क्या इंपॉर्टेंट है। The TDPS covers 50% of the urban population and 75% of the rural population. Urban population में जो 50% गरीब लोग हैं उनको कवर अप करता है, 75% गरीब लोगों को रूरल एरिया में कवर अप करता है। और यूनिफॉर्म एंटाइटलमेंट है, हर किसी को 5 kg of food grains per person per month. हर एक इंसान को 5 किलो का जो फूड ग्रेन्स हैं, जैसे कि वीट है, राइस है, ये सारी चीज़ें इनको मिलेंगी खाना खाने के लिए, ठीक है। 50% अर्बन पॉपुलेशन, 75% रूरल पॉपुलेशन और 5 किलो पर पर्सन पर मंथ, ठीक है, 5 kgs ऑफ फूड ग्रेन्स। उसको ऑल हम एलाबोरेट में देखेंगे कि 5 केजी में कौन से कौन से फूड ग्रेन्स हैं। However, the poorest of the poor households will continue to receive 35 kg of food grains per household per month under Antyodaya Anna Yojana AAY। तो जो बहुत ही ज़्यादा गरीब है, बिलो पॉवर्टी लाइन से भी बहुत ज़्यादा गरीब है, जो बहुत ही ज़्यादा सफ़र करते हैं, उनको 35 KG of food grains per household, मतलब हर एक फैमिली को 35 किलो फूड ग्रेन्स मिलते हैं पर मंथ। उनको और ज़्यादा सस्ते भाव में मिलता है, जो कि अंत्योदया अन्ना योजना जो ए ए वाई है उसके अंतर्गत, NFSA के अंदर। ऐसा ये मतलब नहीं होता है कि NFSA हो गया तो ये ए ए वाई योजना खत्म हो गई, नहीं, ए ए वाई योजना अभी भी चल रही है। पोरेस्ट ऑफ द पोर मतलब बहुत ही ज़्यादा गरीब लोगों के लिए 35 के जी फूड ग्रेन्स को मिला जाता है और भी ज़्यादा सस्ते रेट में, ठीक है। For a period of three years, तीन सालों तक, from the date of commencement मतलब 2016 तक, food grains under TDPS that is targeted public distribution system, TD, मैंने आपको टीडीपीएस का फुल फॉर्म नहीं बताया, targeted public distribution system. PDS सबको मालूम है कि गरीब लोगों को राशन कार्ड देकर उनको सस्ते में खाना मिलता है, लेकिन टारगेटेड मतलब स्पेसिफिक सेक्शंस को, मतलब जो बहुत गरीब लोग हैं उनके लिए। Will be made available at subsidised prices rupees three two one for rice, wheat, coarse grains. तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन किलो राइस, दो किलो वीट और एक किलो कोर्स ग्रेन्स, मतलब अलग अलग जो ग्रेन्स आते हैं उसमें एक किलो पर, मतलब ये टोटल पांच किलो हो गए। उसमें क्या क्या आ रहा है फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, तीन किलो राइस, दो किलो वीट और एक किलो कोर्स ग्रेन्स, ठीक है। The identification of eligible households is to be done by states or UTs under TDPS determined by for, for each state. तो ये जो हाउसहोल्ड्स हैं या जो गरीब लोग हैं, इनको, इनको कौन, किसको डिटेक्ट करना है, स्टेट्स को करना है या तो यूनिट टेरिटरी को करना है लोकल लेवल पे। तो यहाँ पे ही सबसे ज़्यादा फ्रॉड हुआ है कि साढ़े चार आस, मतलब साढ़े चार करोड़ के आसपास फेक रेशन कार्ड्स मिले हैं गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं स्टेट गवर्नमेंट ने और यूनियन टेरिटरीज ने अपना काम ढंग से नहीं किया है, कहीं ना कहीं करप्शन जरूर दिख रहा है। Children in the age group of six months, छह महीने से चौदह साल के बच्चे तक, और pregnant woman and lactating mothers will be entitled to meals as per prescribed nutritional norms under integrated child development services and mid day meal schemes. देखिए, जो बच्चा है छः महीने से चौदह साल के बच्चे को खाना मिलेगा, प्रेग्नेंट औरतों को खाना मिलेगा, लैक्टेटिंग मदर्स मतलब जिनको जस्ट बच्चा हुआ है, जिनको यू नो बच्चा अभी भी उनके दूध पे डिपेंड करता है, इनको न्यूट्रिशनल नॉर्म्स जो प्रिस्क्राइब किए गए हैं इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज में और मिड डे मील स्कीम में, उसके हिसाब से उनको न्यूट्रिशनल खाना मिलेगा। सिर्फ खाना मतलब सिर्फ चावल दाल चावल दाल दोगे तो ऑब्वियसली सारा न्यूट्रिशनल वैल्यू कवर नहीं करता है। न्यूट्रिशनल मतलब जैसे अच्छे कार्ब्स हैं, फैट्स हैं, प्रोटीन है, सारा सारी चीज़ें उस इंडिविजुअल को मिलना चाहिए, स्पेसिफिकली चिल्ड्रन और मदर्स और प्रेग्नेंट वुमन को, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। Malnourished children up to the age of six have been prescribed for higher nutritional values. उसमें भी अगर जो बच्चे छः साल तक के जो ज़्यादा ही मैलनरिश्ड है, उन बच्चों को और ज़्यादा केयर देना पड़ेगा, उन बच्चों को और ज़्यादा हाई क्वालिटी न्यूट्रिशनल फूड देना पड़ेगा। Pregnant women and lactating mothers will also be receiving maternity benefit for rupees six thousand. मतलब जो प्रेग्नेंट औरतें हैं और जिन औरतों को जस्ट बच्चा हुआ है, जैसे मैंने अभी बताया लैक्टेटिंग मदर्स, उनको छः हज़ार तक का मैटरनिटी बेनिफिट इस नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंतर्गत मिलेगा। तो इतने सारे आप देख सकते हो, और मैं बताने वाला हूँ, इतने सारे फायदे हैं, और उसमें अगर साढ़े चार करोड़ के आसपास अगर फेक रेशन कार्ड है तो आप सोच सकते हो कि कितना पैसा वेस्ट हो रहा है, कितना पैसा पानी में जा रहा है। जिन लोगों को सीरियसली ज़रूरत है उन लोगों के अलावा कोई दूसरे ही लोग हैं जो इस स्कीम का गैर फायदा उठा रहे हैं।
For the purpose of issuing of ration cards, eldest woman of the household of age 18 years or above is to be the head of the household. तो देखिए वुमन एम्पावरमेंट की बात हो रही है यहाँ पे कि उस घर की जो सबसे बड़ी औरत होगी, माँ या बेटी या बहू, जो भी बड़ी औरत है उस घर की स्पेसिफिकली, जो 18 साल के ऊपर उसकी उम्र होनी चाहिए, मतलब वो मेजर होनी चाहिए, बच्ची नहीं होनी चाहिए, उसके नाम पे रेशन कार्ड होगा, किसी के और के नाम पे रेशन कार्ड नहीं होगा। ठीक है, तो ये वुमन एम्पावरमेंट की एक बात है। लेकिन कई बार इसमें देखा जाता है कि औरतों के नाम पे भले ही हो, लेकिन जो घर का जो मर्द है या जो घर के जो फादर हैं या हस्बैंड है वही कंट्रोल करते हैं सब कुछ, ये भी देखा जाता है। लेकिन एटलीस्ट अगर उनके नाम पे होगा तो ये कभी भी बेटर है rather than not having the ration card on their name at all. Grievances redressal है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी है, स्टेट लेवल पे है। अगर किसी इंसान को ग्रीवियंस है, किसी इंसान को कंप्लेंट है, वो जाके कंप्लेंट कर सकता है स्टेट लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। The expenditure incurred by the state on transportation of food grains within the state, its handling and F P S dealers, okay, जो फूड ग्रेन्स के जो डीलर्स होते हैं, margin as per norms to be devised for this purpose and assistance to states will be provided by the central government to meet the above expenditure. देखिए जो ट्रांसपोर्टेशन में, ये फूड ग्रेन्स के ट्रांसपोर्टेशन में होगा या जो मार्जिन मिलती है वो बीच में के जो डीलर्स होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट को मदद करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, और उन सिर्फ हेल्प ही नहीं, उनको फाइनेंशियली पैसा देगा कि देखिए आपके ट्रांसपोर्टेशन, मतलब इतना सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्प कर रहा है, state central government state government को हेल्प कर रहा है कि देखिए आप लोग गरीब लोगों को ये खाना दीजिए। लेकिन बहुत सारे फेक केसेस, बहुत सारे फेक रेशन कार्ड्स पकड़े गए हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट काफी गुस्से में है। In order to ensure transparency and accountability, provisions have been made for disclosures of records relating to public distribution system, social audits and setting of vigilance committees. देखिए इसी ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी के वजह से करप्शन पकड़ा गया कि भैया पकड़ो, ये रिकॉर्ड चेक करो, ऑडिटिंग करो। सोशल ऑडिट्स मतलब जहाँ पे जो ना नागरिक है वो भी इन्वॉल्व होकर बता सकता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है, तो उनमें से भी रिप्रेजेंटेटिव दिखाते हैं। और विजिलेंस कमिटीज भी होती हैं जो चेक करती है कि ये फूड ग्रेन्स कहाँ आ रहे, कहाँ जा रहे, कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा कहाँ वेस्ट हो रहा है या कहाँ पे एक्सपेंडिचर हो रहा है। जिसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा दे रहा है उसी के लिए स्टेट गवर्नमेंट इस्तेमाल कर रहा है। कई बार हमने देखा है सेंट्रल गवर्नमेंट ने पैसा भी दे दिया, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट के जो लोग होते हैं, लोकल पॉलिटिशियन, वो सारा पैसा ब्यूरोक्रेट्स खा जाते हैं। वो नहीं होना चाहिए, इसीलिए ये सारी चीजें रखी गई हैं by under the National Food Security Act 2013। In case of non-supply of entitled food grains or meals, there is a provision for food security allowances to entitled beneficiaries. देखिए अगर खाना ही नहीं होगा, फूड ग्रेन्स ही नहीं होगा, कभी-कभी बारिश नहीं हुई है या जो फूड ग्रेन्स है खराब हो गए, तो एक सिक्योरिटी अलाउंस, थोड़ा बहुत पैसा होता है वो हर एक फैमिली को मिलेगा। देखिए अगर उनको 5 किलो का फूड ग्रेन्स नहीं मिलता है तो इफ द पब्लिक सर्वेंट, अगर पब्लिक सर्वेंट या कोई अथॉरिटी फेल होता है, इफ वो उन्होंने ग्रीवेंसेस आ रहे हैं, रिलीफ नहीं दे पा रहे हैं, उन लोगों को एंटाइटल्ड जो उनका हक है वो नहीं दे पा रहे हैं, तो उनके ऊपर पेनल्टी भी इंपोज कर सकते हैं by the state food commission according to the provision. तो देखिए जो पब्लिक सर्वेंट या कोई भी अथॉरिटी है, अगर वो कंप्लाई नहीं कर रही है, वो रिलीफ नहीं दे रही है, As per recommended by the district grievance redressal officer की देखिए ये गलती हुई है आपसे, आपको इन लोगों को इतना इतना फूड ग्रेन्स देना पड़ेगा, इतना इतना कंपनसेशन देना पड़ेगा। अगर वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, even after the grievance redressal officer has given the order, उन्होंने कंप्लाई नहीं किया तो उनको पेनल्टी लगेगी according to state food commission. तो देखिए पब्लिक सर्वेंट भी बचेगा नहीं। एंड ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है काफ़ी काफ़ी तगड़ा एक्ट है, आप इसमें कुछ भी करके भाग नहीं सकते। सो थैंक यू गाइज, ये था आज का वीडियो। तो आई आई सपोज आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे। तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में आपको मुझे लगता है डिटेल में पता चल गया होगा, और ये भी पता चल गया होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने around 4.39 crore of fake ration cards पकड़े गए हैं। तो बहुत ही अच्छी एक तरीके से हमने सराहना करना चाहिए गवर्नमेंट को, हमने अप्रिशिएट करना चाहिए कि हाँ उन्होंने इतना अच्छा काम किया है। नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिएगा, ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को SBSCRIBE करिए, Facebook Page को फॉलो करिए, टेलीग्राम चैनल को SBSCRIBE करिए। तब तक के लिए मैं Aditya Kedari साइनिंग आउट, जय हिंद।